दोस्तों, क्या आपको भी एक Sedan मॉडल की कार पसंद है और आपको जो कार चाहिए वो डीजल इंजन पर होनी चाहिए? तो इस वीडियो में हम इसके बारे में फुल डिटेल में और काफ़ी बेहतरीन तरीके से बात करने वाले हैं। यानी कि इस वीडियो में हम बात करेंगे 15 लाख के अंदर आने वाली पाँच सबसे बेहतरीन डीजल इंजन के साथ आने वाली Sedan मॉडल्स कार। तो अगर आप भी एक Sedan मॉडल की कार ढूंढ रहे हैं और आपको डीजल इंजन पर चाहिए, पंद्रह लाख के आसपास की बजट है, पाँच लाख से पंद्रह लाख के आसपास, तो इस वीडियो के साथ आप लास्ट तक बने रहिए ताकि आप पूरी जानकारी का लाभ उठा सके। लेकिन इस कमाल की वीडियो के लिए पहले लाइक कर दे, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दे और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर ले, बेल आइकन को दबा ले ताकि आप लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें। दोस्तों, यहाँ पर लिस्ट की शुरुआत करते हैं हम फर्स्ट पोजीशन से, जहाँ पर इस जो लिस्ट है वो अकॉर्डिंग टू प्राइस रखा गया है, यानी कि सभी कार की जो डिटेल्स है वो अलग अलग है, सभी अपने आप में काफ़ी बेहतरीन है, जिस कारण से हमने यहाँ पर प्राइस के अकॉर्डिंग लिस्ट को रखा है। जहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पर आने वाली कार है Hyundai की aura। Hyundai aura की कीमत पाँच लाख बावन हज़ार बानवे हज़ार से शुरू होकर नौ लाख चौंतीस हज़ार के लिए जाती है, जो एक्स शोरूम प्राइस है। और इस कार की ऑन रोड प्राइस ऑब्वियसली थोड़ी ज़्यादा पड़ेगी, जहां पर इंश्योरेंस और आरटीओ भी ऐड हो जाता है। इस कार पर आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल ऑप्शन मिलता है, 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल ऑप्शन भी मिलता है। लेकिन यहाँ पर डीजल इंजन की बात करेंगे तो यहाँ पर डीजल इंजन पर आपको मिलती है 1.2 लीटर की डीजल इंजन, जो लगभग आपको 73.97 bhp की पावर जनरेट करती है, जो ऑब्वियसली फाइव सीटर ऑप्शन के साथ के लिए काफ़ी बेहतरीन पावर है। यहाँ पर आपको इसके मीडियम मॉडल पर सीएनजी का भी ऑप्शन दिया गया है, कंपनी फिटेड सीएनजी, तो ये भी काफ़ी बेहतरीन बात है। ये कार आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक इन दोनों ही वेरिएंट पर मिल जाएगा, पेट्रोल और डीजल दोनों ही में। इस कार की लेंथ फोर मीटर की है, यानी कि ये फोर मीटर की कॉम्पैक्ट Sedan है। और इस कार की जो इस कार पर आपको 402 लीटर की बूट स्पेस दी गई है। इस कार पर आपको एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है, जिसे आप नॉर्मली किसी भी सरफेस पर लगभग आसानी से ही चला सकते हैं। इस कार के मीडियम मॉडल पर या फिर बेस मॉडल पर 14 इंच और टॉपेस्ट वेरिएंट पर 15 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं, जो कंपनी फिटेड एलॉय व्हील के साथ में भी आते हैं। बेस मॉडल पर आपको व्हील कवर दिया जाएगा। इसके बाद सेकेंड पोजीशन पर आने वाली कार है होंडा की अमेज। Honda amaze की कीमत छः लाख बाईस हज़ार से शुरू होकर नौ लाख निन्यानवे हज़ार के लिए जाती है, जो एक्स। दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें थर्ड पोजीशन पर आने वाली कार की बात, तो वो है फोर्ड की aspire. Ford Figo Aspire Figo आपको यहाँ पर हैचबैक मॉडल पर मिलती है और Ford Figo Aspire sedan model पर मिलती है। ये कार भी फोर मीटर की एक कॉम्पैक्ट Sedan मॉडल कार है, जिस कार की कीमत सात लाख सत्ताईस हज़ार से शुरू होकर आठ लाख बहत्तर हज़ार के लिए जाती है, जो केवल और केवल चार वेरिएंट पर ही अवेलेबल है।
दोस्तों, इस कार पर आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल ऑप्शन मिलता है और 1.2 लीटर का ही डीजल ऑप्शन भी मिलता है, जहां पर आपको डीजल ऑप्शन पर 98.96 bhp की पावर मिलती है, जो कि काफ़ी बेहतरीन और एक पावरफुल इंजन हो जाता है एक फोर मीटर के सेडान मॉडल कार के लिए, जहां पर आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं दिया गया। अगर आप फोर्ड फीगो एस्पायर को लेते हैं तो यहाँ पर आपको केवल मैनुअल का ही ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आप सभी लोगों को ऑटोमेटिक ऑप्शन नहीं दिया गया है। उसके चारों वेरिएंट, दो वेरिएंट पेट्रोल पर और दो वेरिएंट इसके डीजल पर आती है। जहाँ पर आपको इस कार की प्राइस थोड़ी ज़्यादा है, जिस कारण से इस कार पर कुछ खास फीचर दिए गए हैं, वो मैं आपको वीडियो में आगे बता रहा हूँ। यहाँ पर इस कार की लेंथ फोर मीटर की है। इस कार पर आपको तीन सौ उनसठ लीटर की बूट स्पेस दी गई है, लेकिन इस कार के leg space, head space, front space और या फिर रेयर स्पेस पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी स्पेस है, जिस कारण से आपको बैठने पर कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। इस कार की, इस कार पर आपको 174 mm की ग्राउंड क्लियरेंस भी दी गई है, जो बाकी दो कारों से थोड़ी ज़्यादा है, जिस कार पर आपको बेस मॉडल और टॉपेस्ट वेरिएंट दोनों ही पर 15 इंच के एलॉय व्हील का ऑप्शन दिए गए हैं, जो कि एक बेहतरीन और अच्छी बात है। इसके अलावा इस कार को अगर आप लेते हैं तो यहाँ पर आपको इस कार पर सिक्स एयरबैग ऑप्शन दिए गए हैं इसके टॉपेस्ट वेरिएंट पर, यानी कि इस कार पर दोनों दो दो ऑप्शन है, पेट्रोल और डीजल पर, जिसके दोनों ही अगर टॉपेस्ट वेरिएंट को लेते हैं, चाहे आप डीजल के लिए या फिर पेट्रोल वेरिएंट के लिए, आपको दोनों पर सिक्स एयरबैग मिलेंगे और काफ़ी बेहतरीन सेफ्टी फीचर भी देखने को मिलेंगे, जिस कारण से आठ फीगो फोर्ड फीगो एस्पायर पर काफ़ी सेफ भी रहने वाले हैं। यहाँ पर फोर्थ पोजीशन पर आने वाली कार है Hyundai की वरना। Hyundai Verna की कीमत नौ लाख दस हज़ार से शुरू होकर पंद्रह लाख उन्नीस हज़ार तक जाती है। इस कार पर आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल ऑप्शन, 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का ही यहाँ पर डीजल इंजन दिया गया है, जहाँ पर इसके डीजल इंजन पर आपको लगभग एक सौ तेरह पॉइंट बयालीस किलो बयालीस बी एच पी तक की पावर मिलती है, जो कि एक ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा एक बेहतरीन अच्छी पावर वाली कार हो जाती है। और ये कार पावर के साथ साथ बाकी सभी चीज़ों में भी प्रीमियम और पावरफुल है, जहां पर आपको इस कार पर मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही का ऑप्शन मिलते हैं इसके पेट्रोल, डीजल और टर्बो, इन तीनों ही में, जहां पर आपको 4.44 मीटर की लेंथ मिल जाती है, जो एक लंबी सेडान कार हो जाती है। ऑब्वियसली ये कार एक एक प्रीमियम कार की गिनती पर आती है और Hyundai की एक प्रीमियम कार है Hyundai Verna और Hyundai एलेंट्रा, जहाँ पर एलेंट्रा की कीमत तो थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन वरना की कीमत आपके बजट पर आने वाली है। तो यहाँ पर आपको 4.44 मीटर की लेंथ मिल जाती है, लगभग 480 लीटर की बूट स्पेस दी गई है, एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलती है और 16 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं, जो बेस मॉडल पर व्हील कवर और टॉपेस्ट वेरिएंट पर एलॉय व्हील के साथ में आती है कंपनी फिटेड एलॉय व्हील। यहाँ पर अगर आप इसके टॉपेस्ट मॉडल को नहीं लेते हैं, मीडियम मॉडल या फिर बेस मॉडल को लेते हैं, तो वहाँ पर आपको दो एयरबैग और टॉपेस्ट मॉडल पर या फिर सेकंड टॉप मॉडल पर आपको सिक्स एयरबैग ऑप्शन दिए गए और काफ़ी बेहतरीन से सेफ्टी फीचर भी दिए गए हैं। बाकी लुकिंग वाइज Hyundai Verna काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम दिखती है बाकी कार से। इसके बाद फिफ्थ पोजीशन और लास्ट पोजीशन पर है होंडा की सिटी। Honda city की कीमत दस लाख निन्यानवे हज़ार से शुरू होकर चौदह लाख चौरानवे हज़ार के लिए जाती है, जो एक शोरूम प्राइस है। दोस्तों अगर Honda city को आप लेते हैं तो Honda amaze की एक सक्सेसर बोल सकते हैं या फिर एक ऐसी कार जो Honda amaze से काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन दिखती है। थोड़ी सी प्राइस आपको ज़्यादा लगानी पड़ेगी, यानी कि after Honda Amaze top model. Top model के बाद जो प्राइस है वो लगभग आपको एक लाख रुपये एक्स्ट्रा लगाने पर Honda city की बेस मॉडल मिलती है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम हो जाती है। यहाँ पर Honda city पर आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल ऑप्शन मिलता है, जो ऑटोमेटिक और डीजल इन दोनों ही वेरिएंट पर अवेलेबल है। लेकिन अगर आप Honda city के डीजल ऑप्शन को लेते हैं तो वहाँ पर आपको 1.5 लीटर का डीजल ऑप्शन तो मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर ऑटोमेटिक ऑप्शन नहीं मिल पाता। यानी कि अगर आप Honda city के ऑटोमेटिक को लेना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको पेट्रोल ऑप्शन लेना पड़ेगा। यहाँ पर डीजल ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको 97.90 bhp की पावर मिलती है, जो कि काफ़ी बेहतरीन, लगभग 100 bhp तक की पावर मिलती है आपको Honda city के डीजल ऑप्शन पर, जहां पर आपको काफ़ी बेहतरीन सी पावर दी गई है, लेकिन केवल मैनुअल ट्रांजैक्शन पर। यहाँ पर मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आने वाली यहाँ पर डीजल इंजन काफ़ी बेहतरीन पावर जनरेट करती है, जहाँ पर इस कार की लेंथ 4.55 मीटर की है, यानी कि Hyundai के वरना से भी इस कार की लेंथ है थोड़ी ज़्यादा है, यानी कि जिस कारण से अगर आप Honda city को लेते हैं तो और भी ज़्यादा प्रीमियम कार हो जाता है आपके लिए। काफ़ी प्रीमियम सी लुक दी गई है और का, पहले से काफ़ी ज़्यादा इसके फेसलिफ्ट कप पर काफ़ी ज़्यादा सुधार किया गया है और काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बना दिया गया है। इस कार पर आपको 506 लीटर की बूट स्पेस दी गई है, जो कि बाकी चारों कार से भी ज़्यादा है और इस कार पर आपको एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक सौ पैंसठ एम एम से लेकर एक सौ सत्तर एम एम या फिर एक सौ साठ एम एम से लेकर एक सौ सत्तर से एक सौ पैंसठ एम एम तक की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक सेडान मॉडल कार के लिए एक नॉर्मल सी ग्राउंड क्लियरेंस है, जिस कारण से आप इसे कम नहीं बोल सकते हैं क्योंकि आप एक सेडान मॉडल कार ले रहे हैं। यहाँ पर आपको इसके बेस मॉडल पर 15 इंच के टायर्स ऑप्शन और टॉपेस्ट वेरिएंट पर 16 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बाकी कार्स पर अगर आप देखिए तो आपको 4 मीटर के कॉम्पैक्ट सेडान पर 15 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं, Hyundai Verna पर 16 इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं। जहाँ पर अगर आप Honda city को लेते हैं तो वहाँ पर आप सभी लोगों को पंद्रह इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं बेस मॉडल पर, मीडियम मॉडल पर, जो कि व्हील कवर के साथ आती है और टॉपेस्ट वेरिएंट पर कंपनी फिटेड एलॉय व्हील के साथ आने वाले सोलह इंच के टायर्स ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर एक और प्लस पॉइंट है Honda city पर, जहाँ पर अगर आप इसके बेस मॉडल को भी लेते हैं तो वहाँ पर आपको चार एयरबैग दिए गए हैं और बाकी सभी सेफ्टी फीचर। और अगर आप इसके टॉपेस्ट वेरिएंट को लेते हैं तो वहाँ पर आपको सिक्स एयरबैग दिए गए हैं और बाकी सभी सेफ्टी फीचर इस कार पर भी देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों ये है top five best sedan car with diesel engine. तो आपको इनमें से कौन सी कार सबसे ज़्यादा पसंद आई कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपको किसी अन्य कार पर डाउट हो, कुछ सवाल पूछना हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, Instagram पर डीएम कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद जरूर आएगा। वीडियो को लाइक कर दे, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दे। ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो के साथ फिर से मिलता हूँ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।